हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे इस वीडियों लोग बात करने वाले हैं जो यह ICC CWC League 2 का 40 वा मैच USA वर्सिस स्कॉटलैंड के टीम के बीच में खिला जाएगा इस मैच के बारे पे इस वीडियों लोग बात करेंगे तो 30 अक्टूबर रात 9 बज़े से Grand Prairie Cricket Stadium डलास में खिला जाएगा मैच फॉर्मेट की बात करें OTI का यह फॉर्मेट रहने वाला है अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोग का टेलीग्राम से जुड़ना काफी important रहने वाला ह क्योंकि टॉस के बाद की सारी update और टॉस के बाद जो भी मेरी final टीम रहेगी वह आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है तो आप लोग जुड़ जाना लिंक आपको इशी वीडियो को description मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम से तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते है प 295 करा है अब आप लोग यहां पर scoring pattern भी देख सकते हो तो जो यहां पर total 3 matches खेले गई हैं उसमें से दो बार 200 के below score रहा है एक बार 250 से 200 99 के बीच में गया है यानि कि दोस्तों पर overall switch के बारे में लोग बात करें तो यह betting के लिए अच्छा कांसा विकेट रहता है कोई टीम य यहां पर weather report की बात करें 4% chance यहां पर रहन के रहने वाले बारिस के ज्यादा chance है नहीं पूरा match आपको देखने को मिलने वाला है अब दोस्तों इसी tournament के जो last 3 matches किसी venue पर खेले गई है उन 3 matches का आप लोग यहां पर score card भी देख सकते हो ताकि आपको आप थोड़ा सा और अच score बनाए और दोस्तों जो low scoring match हुए है अगर आप उनमें देखो कि तो जो भी team यहां पर all out मतलब दोनों team जो खेली है वो all out होई है अपने पूरे 50 over complete नहीं कर पाई है तो अगर कोई team यहां पर संबल के खेलती है तो अच्छा score बनाया जा सकता है जैसकर कि यहां पर नेपा 26 विकेट पेसर को मिलें वहीं 15 विकेश्पिनर ने निकाले तो वैसे तो दोस्तों यहां पर पेसर ज्यादा अच्छा करते हैं पर यहां पर इस पिनर भी कही ना कहीं गैम में आते हैं तो जो अच्छे इस पिनर है उनको भी आप लोग अपनी team में लेके चल सकते हो अब य पहले देखोगा तो जो इनके लाश्ट पांच मैचेस रहें उसका सब का उपर रिसक लेके चान सकते हो उससे पहले चांगी रहे हैं 24 में 478 रंस है 34 रिकॉर्ड इनका भी अच्छ है लाट में जो नेपाल के खिलाफ खेले उट में सैंचुरी लगाई उससे पहले जो खेले उसका आप लोग फॉर्म देख सकते हो मौनक पटेल हैं कैप्टन एंड विकेट कीपर बल लेवाज है अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं 56 में 17 से ज्यादा रंस है 35 कैवरेज है वन डान तो बैटिंग करने आएंगे अपने टीम से विकेट कीपिंग भी करेंगे सेतेजा मुकमल ना है रिकॉर्ड दोस्तों इनका भी अच्छा है 22 में 626 रंस है 35 कैवरेज है अच्छे प्लेयर है इनको भी आप लोग ट्राई करन फोर्म भी इनका अच्छा रहा है मिलेंद को मारें मस्ट पीक रहेंगे अच्छी कांती बॉलींग भी कराते है बैटिंग भी करते हैं आला कि जो लास्ट के दो मैचेज रहें उसमें बॉलींग नहीं कराई है वैसे ये बॉलींग बैटिंग दोनों कर लिए तो और इस पिनर है साथ मैच इसमें 45 रंच है 15 चैवरीज है चैविकेट है साथ मैच ओटी है की पिन है संतानवे रंच 24 चैवरेज 13 विकेट काफी अच्छा रिकॉर्ड है लगबग आपको आठ से तस ओवर की बॉलिंग भी दे करते हैं बैटिंग भी करते हैं जस्दीप सिंग है 32 मैच में 223 रंच है 11 विकेट मैन रॉल इनका यहां पर बॉलिंग से रहता है और दोस्तों यह बैटिंग भी ठिक्टा कर लेते हैं फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई कर सकते हो जब USA की टीम पहले बॉलिंग करें तब यह ज निकाले हुए है शौरब नेत्रवलकर अपने टीम के इंपोर्टेंट बॉलर है त्रेपन मैच में 80 विकेट अभी तक ओडियाई में निकाल चुक है इस टूर्णामेट में रीशेंट भी देखोगे तो रीशेंट भी अच्छा गासा इनका रहा है दो विकेट तीन तो आपको पता रहेगा तो आप लोग चाहो या पर ले सकते हो अब यहां पर हम लोग यूए से की टीम के स्टार्टेंग और डेथ होबर्स के बारे में जानते हैं तो यहां से दोस्ता आपको स्टार्टेंग में शौरब नेत्रवलकर एस शालवेक और जस्दीप शिंग यहां को स्टार्टेंग में बॉलिंग करते हो देखेंगे और यही तीनों आपको डेथ में भी दिखने वाले हैं अब यहां पर दोस्ता हम लोग इसकोट्लेंट की टीम की प्लेंग लेविल प्लेयर स्टार्ट और रिशन फोर्म के बारे में जानते हैं तो यहां से अगर आप सबसे पहले बात करें चारले टियर की साथ मैचिस खेलें 146 रंस है 47 रिशन देखोगे जीरो तेता लिशोला चार पारा इस तरह का इनका रिशन रहा है तो इनको दोस्ता आप लोग जील में ट्राई कर सकते हो इस मॉल लीग में लेना इनको थोड़ा सा रिस्की रहे क आप देख सकते हो इनका दोस्तों जो इनका अंठानवे रंस का स्कोर जो इसी टूर्णामेंट में आया है वो इसी टीम के खिलाफ आया यानि कि यू एशे की टीम के खिलाफ तो इनको आप लोग इस मैच में ट्राई कर सकते हो लास्ट मैच में अच्छा किया था तो हो सकत रहेंगे लगबग आठ से दस ओवर की बॉलिंग भी दे रहा है प्लस बैटिंग भी काफी अच्छी करते तो यह कैप्टन सी की बेस्ट आप्शन रहने वाले हैं रिची बैरिंग्टन है अपने टीम के कैप्टन है इंपोर्टन लाड़ी है रिकॉर्ड भी अच्छा है और दोस्तों जो यूएशे की टीम के खिलाब रिकॉर्ड है वो भी अच्छा है वो भी मैं आपको आगे दिखाँगा बाकि आप रिशेंट यहां पर देख सकते हो माइकल जोन्स आपके जील के पिक है मैथ्यू क्रोस को भी आप लोगे का जील में ट्राइ कर सकते हो यह भी इंपोर्टेंट है बैटिंग बॉलिंग अगर इनको ठीक से दी जाए तो यह अच्छा करके जा सकते हैं अच्छे प्लेर हैं मार्क वाट हैं अपने टीम के इंपोर्टेंट टेस्ट पिनर हैं अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं 68 मैच में 56 रंस है 19 कैवरिज है 96 वेक टेक अप लोग यहां पर देख सकते हों अब यहां पर जो सकोटलेंड टीम के बैश्मर प्लेर बैटेर उए उन सब लोगल सक्छे कि इन में से भी कोई भी खेलता है तो आपको पता रहेगा अब यहां पर दोस्तों लोग स्कॉट लेंड के टीम के स्टार्टिंग और डेथोवर्स के बारे में जानते हैं तो यहां से दोस्त आपको स्टार्टिंग में ब्रेडली कुईरी और यहां पर ब्रेंडन मैकमूलन या पो इस्टार्टिंग बॉलिंग करते हो देखेंगे डेथो बस में आपको किरिस शूल किरिस शूल दोस्तों लास्ट मैच नहीं खेले थे अगर खेलते तो यह भी डेथ में आते हैं अब अगर यह नहीं खेलते तो फिर आपको यहां पर ब्रेडली कुईरी ब्राड वील और उनके साथ में Mark Watt देख सकते हैं अब यहां पर दोस्तों हम लोग पॉइंट स्टेबिल भी देख लेते हैं याने कि इस टूर्णमेट में दोनों टीम की कैसी परफॉर्मिस रही है तो वह चीज भी आप यहां पर देख सकते हो तो पहले दोस्तों हम लोग यहां पर USA की की बात करें तो USA की टीम ने इस टूर्नमेट में दस मैचिस टोटल खेलें, साथ जीतें, तीन आ रहे हैं. दूसरी तरफ इसकोर्ट्लेंड की टीम हैं, जुनोंने 9 मैचिस अभी तक इस टूर्नमेट में खेलें, पांच जीतें, तीन आ रहे हैं. तो दोनों टीम्स ने head to head में total 7 old GI के matches अभी तक खेलें जिसमें से 3 USA की टीम ने जीते हैं चार spotland की टीम ने जीते हैं तो head to head में अगर आप देखोगे तो spotland की टीम थोड़ा सा आगे रही है अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग top picks by head to head के बारे में जानते हैं यानि की कौन-कौन से वो player हैं जो head to head में अच्छा करते हैं उनके बारे में लोग यहाँ पर जान लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप देखोगे मोनक पटेल 7 matches head to head में खेलें 216 रंसे 31 के अवरेज है एश मोदानी है अगर खेलते हैं 5 match में 113 रंसे 35 के अवरेज है रिची बेरिंटन 5 match 201 रंसे 67 के अवरेज है तो इसी वज़े से वैं बोल रहा था रिची बेरिंटन का head to head में काफी अच्छा record है एम लेश के 5 matches खेलें 24 रंसे 25 के अवरेज है एश शालवेज है एक match खेला जिसमें 58 रंस की पारी रही है 58 के अवरेज है शी टेयर है एक match में 43 है 43 के अवरेज है यह उमीद ने एक match के ला जिसमें 98 बना के नो डाउट रहे हैं अब यहां पर most wicket में देखोगे यहां पर शौरब नित्रवल कर सबसे उपर देखेंगे 7 match में 12 wicket है B. McMoolan का 1 match में 3 wicket है M.Watt 5 match 10 wicket Shishul खेलते हैं 2 match में 3 wicket है B. Wheel का 1 match में 2 wicket है B. Query का भी 1 match में 4 wicket है तो इसी तरह आप लोग यहां पर हर एक player का देख सकते हो तो यही player है जन्होंने head to head में अच्छा किया हुआ है आप लोग यहां पर सबका record देखके चल सकते हो अब यहां पर दोस्तों हम लोगों ने इस match के बारे में सबको जान लिया हर एक player के बारे में जान लिया अब आप लोग आपने team देख लेते हैं तो यहां पर दोस्तों विकेट कीपिंग में मैंने आप एम पटेल को लिया है बैस टॉप से ने वन डाउन बैटिंग प्लस अपने team से विकेट कीपिंग भी करेंगे तो मैंने इनको लिया है इनके अलावा दोस्तों यह गोश अच्छे player है मैं इन पर रिस्क लेके जा सकता हूँ ओपनिंग करते हैं अच्छे खिलाड़ी है लाश्ट के अगर आप तीन मैचेस जो इस्टूर्ना मैटमेंट के रहे हैं उसमें flop है पर उससे पहले दो मैचेस में अच्छा किया और रिकॉर्ड भी अच्छ है मैं इनको लेके जा सकता हूँ बाकि मुनसी खेलते हैं इंपोर्टेंट हैं सी टियर को आप लोग जील में ट्राई करना एम क्रॉस भी दोस्ता आपके जील के अच्छे option है इनको जील में जरूर ट्राई करें तब ज्यादा अच्छे option रहेंगे जब Scotland की टीम पहले बैटिंग करें तो फिलाल मैंने एम पटेल को लिया है बैटिंग में देखोगे यहाँ पर मैंने सिर्फ रिची बेरिंग्टन को ही पिक किया है अब इनके अलावा दोस्तो एश मुकमला अच्छे option है ट्राई कर सकते हो यह भी अच्छा कादर रिकॉर्ड रखतो रिशन जो फॉम है वो भी अच्छा है तो इनको भी आम लोग लेके चा सकते हैं यह जहांगी रहें अभी ओपनिंग करने आ रहें इनको भी आप लोग जील में ट्राई कर लिना यह उमीद लास्ट मैच जो नों ने खिला तो उसमें 98 नॉट आउट की इनकी बारी रही थी तो इनको भी दोस्ता आप लोग जील में जरू ट्राई करना सेलेक्शन कम है पर लास्ट में जब इन्होंने head to head match किला था उसमें काफी अच्छा किया था तो इनको आप लोग जील में ट्राई कर सकते हो एम जोंस इनको भी जील में लेके जाना है कृष्ण मूर्ती यहां पर उतने important रहेंगे नहीं तो फिलाल मैंने Barrington को लिया है all rounder section में देखोगे यह betting balling दोनों ठीक्ता कर लेता है तो इनको आप लोग जील में ट्राई कर सकते हो बाकि नीचे अभी कोई नहीं खेल रहा है M.Watt अपने टीम के management है अच्छी कासी balling भी डालतो और यह betting भी ठिक्ता कर लेता है इनके लावा नीचे देखोगे शौरब नित्रवलकर जिनका selection कम है पर दोस्तों यह first balling में काफी ज़्यादा important रहते है डेथ के baller और wicket taker है देखोड भी अच्छा तो first balling में इनको drop नह selection काफी कम है squad land की team पहले balling करें GL small league दोनों में try कर सकते हो बाकी नीचे अभी कोई नहीं खेल रहा है तो फिलाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पर team बन रही है वो यहाँ पर कुछ तो वो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस प्रकार है अब यहाँ पर मैंने अपनी कप्तानी B. McMullen को है वाइस कैप्टन मैंने एम कुमार को किया है आपके पास जो अदर option यहाँ पे cvc के रहेंगे वो यहाँ पर दोस्तों एश्वें शालवे करेंगे इनके अलावा देखोगे रिची बेरिंग्टन बीस मैच में अच्छी option है और यहाँ पर आप बॉलिंग में देख रहे ह लिंक आपको इशी वीडियो को description मिल जाएगा मेरे टेली कराम चैनल का तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो साब पुर वीडियो वाच करने के लिए thank you so much दोस्तों